नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर, जिसका नाम है Knowledge In Hindi. और इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं, अगर आपके पास भी पंजाब नेशनल बैंक यानी कि Pnb का अकाउंट है और आपको अपनी कस्टमर आईडी चाहिए, यानी कि आपको कहीं फॉर्म में या कहीं देखने को मिल रहा है कस्टमर आईडी या कस्टमर नंबर, तो Pnb का कस्टमर आईडी कस्टमर नंबर कैसे पता करें, आइए जानते हैं। मैं आपको दो तरीके बताऊंगा। सबसे पहला तरीका है आसान और दूसरा तरीका थोड़ा मुश्किल है, पर मैं आपको बताऊंगा कैसे करना है। सबसे पहले तरीके में आप अपनी जो बैंक की पासबुक है उसे लीजिए, उसका फ्रंट पेज ओपन करिए जहां पे आपका नाम, अकाउंट नंबर और डिटेल लिखी हुई है। तो आपका जो पासबुक है कुछ ऐसा दिखता होगा, सेम टू सेम लगता होगा, डिटेल अलग होगी बस। देखिए यहाँ पे आपका कस्टमर आईडी यानी कस्टमर नंबर लिखा हुआ है। मैं इसे जूम करता हूँ, आपको समझाता हूँ। सबसे ऊपर लिखा होगा मोड ऑफ ऑपरेशन, यहाँ पे सेल्फ है, ये सेल्फ अकाउंट है इसलिए सेल्फ लिखा है। यहाँ पे लिखा है कस्टमर नंबर, इसको यहाँ पे कस्टमर आईडी भी कहते हैं। इसके आगे मैंने छुपा रखा है, हटा दिया है, क्योंकि वो एक डिटेल होती है जो कि प्राइवेसी से रिलेटेड होती है। यहाँ पे आधार कार्ड नंबर होगा, अकाउंट नंबर होगा जो कि मैंने छुपा रखा है, नाम होगा। तो यहाँ पे कस्टमर नंबर आपको जो दिखाई दे रहा है ये आपकी कस्टमर आईडी है। यहाँ पे जो भी लिखा हुआ है, जैसे लिखा हुआ है, आपको वो एंटर करना है। सबके पे अलग लिखा होता है। आप अपनी पासबुक खोलिए, अपने फैमिली में किसी और की पासबुक ओपन करिए, यहाँ पे उसका अलग होगा, आपका अलग होगा, ध्यान रखिएगा। अब एक और तरीका बताता हूँ मैं। इसके लिए आपको जाना है गूगल में या गूगल क्रोम ब्राउज़र में। आपको यहाँ पे सर्च करना है पीएनबी इंटरनेट बैंकिंग। यहाँ पे आपको पहली वेबसाइट मिल जाएगी, इस पे आइए। यहाँ पे आपको मिलेगा लॉगिन, लॉगिन पे आइए और रिटेल इंटरनेट पे आ जाइए। रिटेल इंटरनेट आपको देखना है, ढूंढना है, यहाँ पे होगा, कहीं देख लीजिए, वरना लॉगिन पे आके इसे रिटेल पे करिए, इस पे टच करिए, थोड़ा सा वेट करिए, इसे जूम करिए, थोड़ा जूम करते हैं। यहाँ पे आपको मिलेगा know your user ID, customer ID को यूज़र आईडी भी कहते हैं। इस पर टच करें, थोड़ा सा वेट करें। यहाँ पे आपको दो चीज़ें एंटर करनी हैं, या तो आप पैन कार्ड नंबर डाल दीजिए या अपना अकाउंट नंबर और डेट ऑफ बर्थ एंटर कर दीजिए। तो मुझे अपना अकाउंट नंबर और डेट ऑफ बर्थ याद है, वरना मैं पैन कार्ड नंबर भी एंटर कर सकता हूँ। मैं यहाँ पे अकाउंट नंबर और डेट ऑफ बर्थ एंटर करता हूँ क्योंकि मुझे पैन कार्ड नंबर याद नहीं है, तो मैं एंटर कर देता हूँ अपना अकाउंट नंबर। मैंने अपना अकाउंट नंबर और डेट ऑफ बर्थ डाल दिया है। यहाँ पे मैंने पैन कार्ड नंबर छोड़ रखा है क्योंकि या तो आप ऊपर वाला एंटर करिए दोनों या नीचे वाला। वेरीफाई पे टच करिए। वेरीफाई पे टच करने के बाद आपका जो नंबर बैंक अकाउंट में जुड़ा हुआ है, जो भी नंबर आपके बैंक अकाउंट से लिंक है, उस पर एक ओटीपी आएगा, वो ज़रूरी है। तो मैं ओटीपी का थोड़ा सा वेट कर लेता हूँ। अब कौन से नंबर पे आएगा, देखिए यहाँ पे लिखा है लास्ट में चौरानवे सतहत्तर है। मैं थोड़ा सा वेट करता हूँ। मेरा ओटीपी आ चुका है, यहाँ पे है तिहत्तर नब्बे इक्कीस, आपका अलग होगा। मैं अपना ओटीपी एंटर कर देता हूँ, तिहत्तर नब्बे इक्कीस और कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे आपको टच करना है, थोड़ा सा वेट करना है। यहाँ पे आपका कस्टमर आईडी मिल जाएगा। मैं जूम करता हूँ, देखिए यहाँ पे लिखा है customer ID, your user ID for internet banking, ये आपका कस्टमर आईडी भी होगा। शायद आप समझ गए होंगे ये जो लिखा है और आपके पासबुक पे जो लिखा होगा वो सेम ही लिखा होगा। वीडियो पसंद आई है तो लाइक ज़रूर करें, कोई सवाल है तो कमेंट करना मत भूलिएगा।